नमस्कार, मैं हूँ शशि तुषार शर्मा। आप देख रहे हैं चुनावी खबरों पर आधारित हमारा खास बुलेटिन। सबसे पहले आप दिन भर की बड़ी चुनावी खबरों को संक्षेप में जान लीजिए, जिसके बाद हम आपको बताएंगे कि खबरें खास हैं क्यों और इनके राजनीतिक मायने क्या हैं। सोमवार को राजस्थान में चुनाव प्रचार के शोर और आरोप प्रत्यारोप की हम बात करेंगे। Amit Shah ने Telangana में एक साथ कांग्रेस और बीआरएस को कैसे लपेटे में लिया है, इसकी भी चर्चा होगी। राजस्थान चुनाव में पेट्रोल, डीजल और सिलेंडर की कीमतें क्यों बन रही हैं, बड़ा मुद्दा आपको बताएंगे हम। साथ ही O P Rajbhar कोई नई सियासी खिचड़ी पकाने की तैयारी तो नहीं कर रहे हैं, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। और मध्य प्रदेश में महिला वोटर्स ने क्या जगा दी है बीजेपी और कांग्रेस की आस, इसकी भी बात होगी। आइए इन तमाम खबरों को अब समझते हैं विस्तार से। राजस्थान में विधानसभा चुनावों के लिए प्रचार अभियान अपने चरम पर पहुंच चुका है और सोमवार को प्रधानमंत्री narendramodi, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी राजस्थान में पहुंची हुई थी। मोदी ने पाली में जनसभा को संबोधित करते हुए पीएम की कांग्रेस सरकार पर ताबड़तोड़ हमले किए। प्रधानमंत्री ने कहा कि राजस्थान में पड़ोसी राज्यों में हरियाणा, उत्तर प्रदेश और गुजरात में बीजेपी की सरकार है और पेट्रोल वहां पर सत्तानवे रुपए प्रति लीटर है। अगर राजस्थान की हम बात करें तो कांग्रेस के इस राज्य में बारह से तेरह रुपए महंगा पेट्रोल बेचा जा रहा है। वहीं अनूपगढ़ में अपने भाषण में खड़गे ने पलटवार करते हुए ये कहा कि पीएम मोदी ने कहा था चूल्हे पर खाना बनाने वाली माताओं बहनों को मुफ्त में रसोई गैस दूंगा, लेकिन उन्होंने रसोई गैस की कीमत और ज्यादा बढ़ा दी। मोदी जनता से ही जनता का पैसा चोरी कर रहे हैं। अब हम आपको दोनों बयान सुनवा देते हैं, narendramodi ने कैसे निशाना साधा यहां पहुंचकर और कैसे मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से जवाब दिया गया है राजस्थान के भीतर।
आप देखिए राजस्थान के अड़ोस पड़ोस के राज्य, राजस्थान का पड़ोसी यूपी है, राजस्थान का पड़ोसी हरियाणा है, राजस्थान का पड़ोसी गुजरात है, वहां भाजपा की सरकारें हैं, वहां पेट्रोल 97 रुपये प्रति लीटर मिलता है, सत्तानवे। लेकिन कांग्रेस की राजस्थान सरकार गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा से 12-13 रुपया पेट्रोल एक एक लीटर का ज्यादा लेती है, महंगा पेट्रोल बेचती है और कटकी कंपनी चलाती है।
मोदी जी उन, उन माताओं को, उन बहनों को देखकर, उन, उनकी आंसू देखकर मुझे रहा नहीं जा रहा, मैं फ्री में गैस दूंगा। अरे मेरे भाई, फ्री में गैस देने का तो छोड़ो, आपने हमारे जमाने में 450 रुपए गैस था सिलेंडर, अब तो आपने 1100 रुपए कर दिया।
तो कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी केकड़ी में जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने बीजेपी के सीएम फेस को लेकर पार्टी पर निशाना साधा। सुनिए जरा प्रियंका गांधी ने और क्या कहा।
इनको भाजपा की अपनी स्थिति देखनी चाहिए। इनकी स्थिति क्या है? बिखरी हुई है इनकी पार्टी।
हिट विकेट तो ये है राजस्थान में भाजपा वाले। तो ये बात उन्होंने की एक बात और असलियत कुछ और है। कह रहे हैं कि हम लोग रन आउट करते हैं, हिट विकेट इनकी पार्टी है, इनकी पार्टी पूरी तरह से बिखरी हुई है, इनके नेता जो बड़े-बड़े नेता हैं उनको इन्होंने परे कर दिया है, किसी को मालूम ही नहीं है कि अगर मुख्यमंत्री बनेगा तो कौन बनेगा।
राजस्थान में बीजेपी और कांग्रेस के बीच मुकाबला बेहद दिलचस्प है। मोदी अपने भाषणों में कांग्रेस सरकार पर भ्रष्टाचार के साथ गहलोत पायलट के बीच मतभेदों पर निशाना साधते हैं। प्रियंका गांधी ने सीएम फेस की चर्चा करके बीजेपी की दुखती रग पर हाथ रखने की कोशिश की है। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah भी सोमवार को Telangana के दौरे पर थे। जनगांव में जनसभा को संबोधित करते हुए शाह ने बीआरएस और कांग्रेस पर वंशवाद पर उन पर निशाना साधा। Amit Shah ने कहा कि इन पार्टियों को एक ही परिवार की तीन तीन चार चार पीढ़ियां चला रही हैं। उन्होंने ये भी वादा दोहराया कि राज्य में बीजेपी की सरकार बनने पर पिछड़े वर्ग के नेता को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। अब सुनिए Amit Shah ने Telangana पहुंचकर जनसभा को संबोधित करते हुए किस तरह से निशाना साधा है।
ये तीनों पार्टियां टू जी, थ्री जी और फोर जी पार्टियां हैं।
ఈ మూడు పార్టీలు కూడా two G, three G, four G పార్టీలని మీకు తెలియజేస్తున్నాను.
देखिए, टू जी का मतलब है टू जनरेशन, केसीआर और केटीआर। थ्री जी का मतलब है तीन जनरेशन, ओवैसी की पार्टी, और फोर जी का मतलब है कांग्रेस पार्टी, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी और राहुल गांधी।
Telangana में कांग्रेस और बीआरएस के बीच सीधा मुकाबला है, लेकिन इस, इसी बीच बीजेपी भी अपनी पूरी ताकत झोंके हुए है। पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में समाज के अलग-अलग तबकों के लिए कई वादे किए हैं। बीजेपी की कोशिश यह है कि चुनावी मुकाबले में किसी भी तरह से ये मुकाबला त्रिकोणीय बना दिया जाए। उधर राजस्थान में चुनाव से पहले पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस की सिलेंडर को बड़ा मुद्दा बनता हुआ देखा जा रहा है, क्योंकि बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियां कम कीमत में सिलेंडर देने का वादा कर ही रही हैं। इसकी शुरुआत बीजेपी ने की और बिना देर किए कांग्रेस भी मैदान में कूद गई। बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में कहा था कि अपनी सरकार आने के बाद चार सौ पचास रुपए में सिलेंडर दिया जाएगा। मंगलवार को मुख्यमंत्री ashokgehlot ने कहा कि उनकी सरकार रिपीट हुई तो लोगों को चार सौ रुपए में सिलेंडर दिया जाएगा। गहलोत ने राजस्थान में महंगे पेट्रोल के सवाल पर भी जवाब दिया है। अब सुनिए ashokgehlot ने और क्या कहा है।
भारत सरकार इतना बड़ा खेल खेल रही है, समझने की बात है। बेसिक एक्साइज ड्यूटी होती है, बेसिक एक्साइज ड्यूटी होती है करोड़ों अरबों के अंदर, उसका नियम बना हुआ है, कायदा है, सब राज्यों में वो डिस्ट्रीब्यूट होती है।
इन्होंने क्या चालाकी करी है, <clears throat> जो बेसिक एक्साइज ड्यूटी थी, जो बंटवारा होता था राज्यों में, उसको तो कर दिया लगभग खत्म, बहुत कम कर दिया। और नई excise duty, additional excise duty number एक, स्पेशल एक्साइज ड्यूटी नंबर दो और सेस नंबर तीन, इसको बढ़ा दिया। उसमें राज्यों का बंटवारा नहीं होता है, पूरा वो खजाना भर रहे हैं, उससे अपना केंद्र का भर रहे हैं, उसे शासन कर रहे हैं, उसे स्कीम बता रहे हैं लोग। तो धोखा तो वो दे रहे हैं जनता को।
तो रसोई गैस और पेट्रोल डीजल की कीमतों पर सीधा असर आम लोगों पर पड़ता है और मिडिल क्लास और गृहिणियां इसकी कीमतों में इजाफे से सबसे ज्यादा प्रभावित हो जाती हैं। इसीलिए दोनों ही पार्टियां इस मुद्दे को उठाकर एक दूसरे को घेरने की कोशिश में हैं। अब देखना यह है कि जनता किसकी बातों पर ज्यादा भरोसा करती है। विधानसभा चुनाव वाले राज्यों से दूर उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव से पहले नए सियासी समीकरणों के संकेत मिलने लगे हैं। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के मुखिया O P Rajbhar की कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम से मुलाकात के बाद अटकलों को और ज्यादा हवा मिल गई है। राजभर रविवार को रात को प्रमोद कृष्णम द्वारा आयोजित कल्कि महोत्सव में शामिल होने के लिए पहुंचे और इस दौरान उन्होंने अटकलें उनकी मुलाकात के बाद लगाई जा रही है, क्योंकि दो दिन पहले ही O P Rajbhar ने इशारा किया था कि वो इंडिया गठबंधन के नेताओं के साथ संपर्क में हैं। इसके बारे में और क्या कहा गया है O P Rajbhar की तरफ से, सुनिए।
देखिए, हम एनडीए में शामिल हैं और एनडीए के साथ मिलकर के चुनाव लड़ेंगे। इंडिया गठबंधन के तमाम नेता हमारे संपर्क में हैं, क्योंकि हम सबसे संपर्क में रहते हैं। अब उसका मतलब ये नहीं कि हम उनके साथ जा रहे हैं, बल्कि वो हमारे साथ आने के लिए आतुर हैं। अगर नहीं साथ आएंगे तो दूर से ही वो एनडीए की मदद करने के लिए तैयारी कर रहे हैं।
तो एनडीए में शामिल होने के बाद से राजभर योगी आदित्यनाथ कैबिनेट में जगह मिलने का इंतजार कर रहे हैं। घोसी उपचुनाव में हार के बाद उन्हें नवरात्रि में कैबिनेट विस्तार का भरोसा दिया गया, लेकिन ये अब तक का अटका हुआ मामला है। राजभर का बयान प्रेशर पॉलिटिक्स का हिस्सा भी हो सकता है, क्योंकि थोड़ी देर बाद यू टर्न लेते हुए उन्होंने कह दिया कि वो इंडिया गठबंधन के नेताओं को एनडीए में शामिल कराने के लिए उनसे मिल रहे हैं। उधर मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनावों की मतदान प्रक्रिया में महिलाओं की हिस्सेदारी ने बीजेपी की और कांग्रेस की दोनों की उम्मीदों को बढ़ाया है। दोनों को इस बात की उम्मीद है कि महिलाओं का बढ़ा हुआ वोट प्रतिशत उनकी किस्मत को बढ़ाने में मददगार साबित होगा। प्रदेश की 230 विधानसभा की सीटों के लिए एक चरण में 17 नवंबर को मतदान हुआ और इस बार मतदान का प्रतिशत रहा लगभग 78%, जिसमें पुरुष वर्ग का मतदान प्रतिशत था अठहत्तर दशमलव दो एक और महिला वर्ग का मतदान था छिहत्तर दशमलव शून्य तीन प्रतिशत। चुनाव आयोग की ओर से जारी किए गए आंकड़ों में इस बात के भी संकेत हैं कि कई विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहां महिलाओं का मत प्रतिशत पुरुषों की तुलना में काफी ज्यादा है। सीएम शिवराजsinghchouhan ने ट्वीट करके कहा है कि मतदान के लिए लाडली बहनों की लंबी कतारें बीजेपी की जीत का संकेत है। ट्वीट देखिए आप।
और इस बार के चुनाव में सभी की नजरें हैं महिला मतदाताओं पर। इसकी वजह भी है क्योंकि सत्ताधारी दल भारतीय जनता पार्टी ने महिलाओं के लिए जहां लाडली बहन योजना शुरू की, तो दूसरी ओर कांग्रेस ने सत्ता में आने पर नारी सम्मान योजना शुरू करने का वादा कर दिया। महिलाओं ने किसके पक्ष में मतदान किया है इसका पता तो तीन तारीख को ही पता चल पाएगा, यानी तीन दिसंबर को जब नतीजे आएंगे। अब कुछ अन्य खबरों का रुख कर लेते हैं। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनावों में मतदान के दिन चंबल इलाके के भिंड जिले के अटेर विधानसभा पर पोलिंग नंबर इकहत्तर पर बूथ कैप्चरिंग की बात कही गई और इस बात की शिकायत मिलने के बाद चुनाव आयोग ने इस पोलिंग बूथ पर दोबारा से मतदान कराने का निर्णय लिया। 21 नवंबर को पुनर्मतदान होना है। सात बजे से शाम छह बजे तक वोट डाले जाएंगे। 17 नवंबर को जो मतदान हुआ था अटेर विधानसभा के किशुपुरा गांव की पोलिंग नंबर इकहत्तर पर, वहां दोनों ही पार्टियों की तरफ से मारपीट की खबरें आई। बूथ कैप्चरिंग की शिकायत की गई चुनाव आयोग से। किशुपुरा समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी मुन्ना सिंह भदौरिया का गृह गांव है और इस वीडियो को आधार बनाकर सहकारिता मंत्री और अटेर विधानसभा से बीजेपी के प्रत्याशी अरविंद भदौरिया ने पुनर्मतदान की मांग की थी, जिसे चुनाव आयोग ने मान लिया। आस्था और श्रद्धा का महापर्व छठ सोमवार को संपन्न हो गया। बिहार की सियासत में इस बार छठ में एक अजीबो गरीब नजारा देखने को मिला है। वैशाली जिले में आरजेडी के कार्यकर्ताओं ने कुछ ऐसा कर दिया है जिसकी चर्चा है पूरे क्षेत्र में और इसके सियासी मायने भी निकाले जा रहे हैं। दरअसल भगवानपुर के कीरतपुर राजाराम गांव में आरजेडी कार्यकर्ताओं ने पहले छठ घाट पर पार्टी के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की प्रतिमा को स्थापित किया और फिर पूजा अर्चना की। इस दौरान इस छठ घाट का नामकरण भी तेजस्वी यादव के नाम पर कर दिया गया। कार्यकर्ताओं ने छठ मैया से तेजस्वी यादव को जल्द मुख्यमंत्री बनाने की कामना भी कर डाली। चुनावी खबरों के हमारे इस खास बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन चुनावों से जुड़ी हुई तमाम जानकारियों के लिए, हर दिलचस्प अपडेट के लिए आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें चुनाव आज तक को। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।